हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि छत की ढलाई हो जाने के दूसरे दिन हमें क्या करना है, क्योंकि बहुत से लोग बहुत सी ऐसी गलतियां करते हैं जिससे कि क्या होता है कि उनके छत में बाद में क्रैक आता है, दरार चलने लगती है और कहीं-कहीं जो है उन्हें सीपेज तक की समस्या का सामना करना पड़ता है। तो ये समस्याएं क्यों होती है, क्या कारण होता है जिसके चलते जो है कुछ लोग जो है अपने हाथ करके इन गलतियों को करते हैं और बाद में सीपेज और जो छत में क्रैक आने की समस्या है इसे फेस करना पड़ता है। तो आज की इस वीडियो में हम इसी बारे में जानने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, होता है क्या है कि जब आप अपने छत की कास्टिंग करवा लेते हैं तो कई लोगों का ये कहना होता है कि हमने जो है छत को ढालने के लिए मटेरियल अच्छे से अच्छा यूज़ किया हुआ है, सीमेंट की जो क्वालिटी है उसे अच्छी से अच्छी हमने लगाई है, फिर भी हमारे छत में कहीं पे क्रैक देखने मिल रहा है और लीकेज सीपेज की समस्या देखने मिल रही है। अब देखिए, होता क्या है कि जब आप अपने छत की ढलाई कर लेते हैं तो आपको ये जो दो तीन काम है इस वीडियो में हम आपको बता रहे हैं, ये काम बिल्कुल भी नहीं करने, क्योंकि क्या होता है कि कुछ ठेकेदार ऐसे होते हैं जो आपको ये काम करने की सलाह देते हैं। इससे होता क्या है कि उनके जो है इसमें पैसे बनते हैं। सबसे पहली बात तो है, जब आप छत ढलवा लेते हैं तो उसके दूसरे दिन आपको क्या नहीं करना है, पहले इस पर हम बात कर लेते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि आपको छत ढलवाते समय और उसके दूसरे दिन क्या नहीं करना है। देखिए, बहुत से लोग क्या करते हैं, जब वो अपनी छत को ढलवाते हैं तो कई लोगों का ये कहना होता है कि बाद में लीकेज सीपेज ना हो, इसके चलते वो क्या करते हैं कि उसके ऊपर थोड़ा सा जो रेती सीमेंट का माल होता है, यानी कि जो रेती सीमेंट का मोटार होता है, उसे डलवाकर वो साथ में नीरू फिनिश करा लेते हैं। तो ये काम आपको बिल्कुल भी नहीं करना। अगर आप इस काम को करते हैं तो आपके छत जो है वो क्रैक होने की समस्या तो उसमें होगी, साथ में जब आप इसके ऊपर पानी भरते हैं तो जो कंक्रीट होता है वो अच्छी तरीके से पकता नहीं है। आपको ये तो पता ही होगा कि जब हम छत की ढलाई करवाते हैं तो उसके दूसरे दिन हमें उसमें जो है पानी छोड़ना होता है, यानी कि उसकी क्यूरिंग करनी होती है, और ये प्रोसेस कम से कम आपको सात से आठ दिनों तक के लिए करना होता है, जिससे कि आपकी छत जो है, जो कंक्रीट है वो पूरी अच्छी तरीके से पक जाए। लेकिन कई लोग क्या करते हैं, कई जो कॉन्ट्रैक्टर आपको ये सलाह देते हैं कि इसके ऊपर साथ में रेती सीमेंट का मोटर डालकर इसे फिनिश कर दिया जाए, जिससे कि आपको बाद में वाटर प्रूफिंग कराने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन आपको यहाँ पे ये काम बिल्कुल भी नहीं करना है। अगर आप ऐसा करते हैं तो इससे जो आपका कंक्रीट है वो अच्छी तरीके से पकता नहीं है, इससे आपकी छत की प्रॉपर तरीके से क्यूरिंग नहीं होती है और आपका छत कमज़ोर होता है, जिससे बाद में आपको क्रैक की समस्या देखने के लिए मिलती है। अब इसमें दूसरा काम आपको क्या नहीं करना है कि देखिए, कई लोग क्या करते हैं कि जब उनका छत की ढलाई हो जाती है तो वो क्या करते हैं, दूसरे दिन जो डॉक्टर फिक्सेट का सुपर लेटेक्स आता है उसके साथ में सीमेंट सैलरी बना के वो छत पे अप्लाई करते हैं। तो ये भी एक प्रकार का वाटर प्रूफिंग कंपाउंड ही बन जाता है, जिससे जो आप छत पर क्यूरिंग करते हैं वो पानी आपके कंक्रीट तक के नहीं पहुंच पाता है। तो आपको सेकंड ये काम भी नहीं करना है जिससे कि आपका कंक्रीट कहीं ना कहीं आपको कमज़ोर देखने के लिए मिले। कॉन्ट्रैक्टर इस चीज़ को अधिकतर जगह हमने देखा कि उसे अप्लाई करते हैं और बाद में इसका रीज़न ये होता है कि उनके छत के ऊपर की जो फिनिशिंग लेयर होती है, जो कंक्रीट की लेयर होती है, वो बाद में निकलना चालू होती है और क्यूरिंग की कमी के कारण, पानी की कमी के कारण जो है वो छत वहाँ से क्रैक होता है और सीपेज के जो चांसेस है वो बढ़ जाते हैं। अब इसमें जो तीसरा काम वो आपको नहीं करना है। देखिए तो कई लोग क्या करते हैं कि अपने मकान को दो से तीन मंजिल तक उन्हें बनवाना होता है, तो वो क्या करते हैं, काम के लिए थोड़ी सी जल्दी करने लगते हैं। यानी कि वो ठेकेदार को ये बोलते हैं कि यहाँ पे छत की कास्टिंग हो चुकी है तो आप जो है ऊपर माल को शिफ्ट करना चालू कर। तो ऐसे में होता है क्या कि कॉन्ट्रैक्टर काम को तेज़ी से करने के लिए जब आपकी छत की ढलाई हो जाती है तो वो क्या करता है कि उसके ऊपर ही जो है मटेरियल शिफ्ट करने लग जाता है। तो यहाँ पे आपको ये काम नहीं करना है। अगर आप ऐसा करते हैं, आपके छत की ढलाई के दूसरे तीसरे दिन अगर आप उसके ऊपर मटेरियल शिफ्ट करवाते हैं तो इससे होता है क्या है कि आपकी जो सेटरिंग होती है वो प्रॉपर तरीके से सेट नहीं होती। उसमें जब आप ऊपर एक्स्ट्रा लोड डलवाते हैं तो उसके कहीं ना कहीं बैठने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो ये काम आपको बिल्कुल भी नहीं करना है, इससे आपकी जो छत है वो कमज़ोर होने लगती है। तो यहाँ पे आपको ये बात ध्यान में रखनी है। अब बात कर लेते हैं कि जो छत है उसकी ढलाई होने के दूसरे दिन हमें क्या करना है। तो देखिए यहाँ पे आपको क्या करना है, जब आपकी छत की ढलाई हो जाती है तो दूसरे दिन आपको जो है उसमें आपके छत के ऊपर पूरी क्यारी बनवा लेनी है जिससे आप उसमें पानी भर सके। और ये पानी कम से कम आपको सात से आठ दिनों तक के भर के रखना है, जिससे जो कंक्रीट है वो पूरी अच्छी तरीके से पक जाए, आपकी छत पूरी तरीके से मजबूत हो जाए। तो छत के ढलाई के दूसरे दिन आपको यही काम करना है कि आपको केवल सात से आठ दिनों तक के केवल इसमें पानी भरकर रखना है और आपको समय समय पर ये चेक करना है कि पानी जो है आपके छत में कहीं से कम तो नहीं हुआ है। उसके बाद ही आपको अपने छत के ऊपर में निर्माण का कार्य चालू करवाना है। आज के लिए इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद। और इस प्रकार की और भी वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।